अश्लाम अलेकुम आजम बनारी बीफ की निहारी जो कि बिल्कुल रस्टरिन स्टाइल बनती है सो आये स्टार्ट करते हैं पहले हम होमेट निहारी मिसाला राडी कर लेंगे जिसके लिए धनिया साबित 2 तेबल स्पून ते इस पाथ 2 कावि मिटशा वान टेबल स्पून लॉंग बन टेबल इस्पून जाय फल जाएफल ओशावतरी का मैंने चौता पीस लिया था और सोत का भी मैंने अच्छे से घ्रिं कर लियार है एए when it isない you're लिए एक एरआ लिए रड़ा दॉ टेल्स फुन मैंने आटा लिया है तूम्हें दो यह रड़िय expect Bhanne एक पानी किमद्थी बेस नियार और यहाँ पे मैंने कईजी बहुं लियार जो के डिस्थ में वोनलेस और हॉनलेकर शाते girum हो अच्छे से हम इसको बोल लेंगे इसमें मैंने चार प्रास पानी एक कर दिया है और इसे अच्छे से बॉयल आनी दूंगी जब बॉयल आ जाएगा तो मैंसे हल्की आश पे ढ़के पकाने रख दूंगी एक से डिट गंटे में बीफ गल जाएगा फिर आगे के स्टैप उसकी के बाद हम करेंगे जी तो एक से डेट घंटा हो गया और बीफ अलमोज अच्छे से गल गया है अब यहां पर मैंने फोर टेबल स्पून आटा लिया अगर आपको ज्यादा थिक पसंदे तो आप सिक्स ले सकते हैं बट इतिंग फोर इस इनफ है क्योंकि फिर बहुत ज्या जी और मैंने फ्रीम जाबी बिल्कुल लोग कर रखी है जी यहां पर मैंने अगैन हाफ कप गी ले लिया जो मैंने होम में मसारा रेडी कहता है डेर टेबल स्पून मैं वह आइट करूंगी आप अगर चाहे तो इसमें लाल प्यास भी आइट कर सकते हैं और अब मैंसे निह आट से दस मिल्क मजीद पकाऊंगी तो यह बिल्कुल रैडी हो जाएगा और सीम टुसेम इसका बजार वाला टेस्टा को बिलेगा आप चाहें तो पैकट का मसाला भी उस कर सकते हैं या फिर आप यह होमेड मसाला बनाकर रख सकते हैं जी तो आट से दस मिल्क हो गए हैं और यह तयार है हमारी मज़िदार सी निहारी आप इसे जरूर ट्रै कीजिएगा और मज़े अपना फीड़ बैक दीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा कीप स्मालिंग और थैंक्स पर वाचिंग अल्ला हाफिज